नमस्कार दोस्तों, आपके अपने ये YouTube channel में आपका फिर से एक बार welcome है, स्वागत है। और अगर अभी तक आपने ये YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, because आपके लिए हम ऐसे ही लगातार बार बार वीडियोस और लेके आने वाले हैं जिससे आपको भी मदद मिलती रहेगी। दोस्तों, एक बेहतरीन वीडियो के साथ मैं एक बार फिर से आपके बीच हाजिर हूँ और आज का हमारा जो वीडियो होगा वो बेहतरीन वीडियो होगा, क्योंकि आपका मस्ट वेटेड, जो बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला कि आप मर्चेंट पे वीडियो बनाओ, मर्चेंट का साइन अप कैसे किया जाए, तो हमारे लिए गुड न्यूज़ है कि फर्स्ट जुलाई 2020 से हमारा जो लॉकडाउन के बाद मर्चेंट हमने बंद रखा था पिछले तीन से चार महीना, वो वापस रीस्टार्ट हो चुका है। तो आज आप जानोगे कि कैसे साइन अप करना है, आपको लोगों को कैसे यहाँ पे रजिस्टर करवाना है और ज़्यादा से ज़्यादा मर्चेंट बनवाओ, ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस आप उनके भागीदार बन सकते हो। तो आइए हम क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाके यहाँ पे आपको टाइप करना है NexmoneyMerchant. जैसे ही टाइप करोगे आपके सामने पहला ये एप्लीकेशन सिंबल वाला दिखेगा NexmoneyMerchant. अगर डाउनलोड नहीं किया है तो आपको वहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही ओपन करोगे यहाँ पे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। आप अगर ऑलरेडी आपका साइन अप है तो आपको यूज़र नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है, नहीं है तो यहाँ पे साइन अप में जाना है। साइन अप में यहाँ पे दो कैटेगरी है, सर्विस मर्चेंट रजिस्टर या फिर ऑफलाइन मर्चेंट रजिस्टर। तो सर्विस में क्या क्या आएगा, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, जो घर घर जाके सर्विस देते हैं, घर घर जाके आप करना चाहते हो ऑनलाइन सर्विस, तो आप वहाँ पे रजिस्टर करोगे। और जो ऑफलाइन मर्चेंट कैटेगरी है, जहाँ पे hotel, clothing shop, medical store, furniture shop, shoes centre, किराने की स्टोर, डेयरी, गिफ्ट शॉप, बहुत सारी कैटेगरी है जो ऑफलाइन में आती है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा मेरे खुद के फर्नीचर के शॉप को साइन अप करके आपके सामने पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। तो मैं सिलेक्ट करूंगा ऑफलाइन मर्चेंट। ऑफलाइन में जाके यहाँ पे यूज़र नेम, यहाँ पे यूज़र नेम आपको आपका रेफरल यूज़र नेम नहीं डालना है। ये जो मर्चेंट बनाएंगे हम, वो मर्चेंट का उनका जो यूज़र नेम डालना है उनको वो डालना है जिससे वो लॉगिन कर पाए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया गुरु कृपा फाइव थ्री वन। उसके बाद शॉप का नाम, तो गुरु कृपा फर्नीचर करके मैं यहाँ पे डाल दूंगा। उसके बाद पासवर्ड, तो यहाँ पे पासवर्ड मैं डाल रहा हूँ, ब्लर कर दूंगा ये। ऑल राइट, तो हमने पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे ईमेल एड्रेस। ये ईमेल एड्रेस के बाद हम यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड डालेंगे, आपका शॉप जहाँ पे उसका पिन कोड वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पिन कोड वेरीफाई कर दिया, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एरिया और सिटी स्टेट आ गया।
और उसके बाद यहाँ पे एड्रेस जो है आपका उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप एड्रेस, मैंने ये कॉपी पेस्ट कर दिया, आपका जो भी एड्रेस है वो आप डाल सकते हैं। ऑफलाइन मर्चेंट कैटेगरी आ गया, उसका सब कैटेगरी जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट टाइप करके आपको डालना है। यहाँ पे आपका जो मर्चेंट है उसको रिलेट करता हुआ यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। आप अगर होटल का, रेस्टोरेंट का करवा रहे हो तो hotel, supermarket, mobile store, medical store, grocery shop, gift shop, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स, ज्वेलरीज, किड्स का कुछ, फ्लावर शॉप, यहाँ पे होम एंटरटेनमेंट, सारी कैटेगरीज है, school supplies, garment shop, play school. यहाँ पे मुझे डालना है फर्नीचर, तो मैंने फर्नीचर सिलेक्ट किया। आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप कस्टमर केयर में फ़ोन करके उनको बोल सकते हैं कि मेरा जो कैटेगरी है अभी तक मर्चेंट में आज तक ऐड नहीं हुआ है, तो प्लीज़ आप ऐड कर दीजिए, तो आपको सपोर्ट वाले ऐड कर देंगे। उसके बाद आप रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शनल है सिलेक्ट इमेज, आपका जो शॉप है या कुछ आपको इमेज यहाँ पे सिलेक्ट करना है आप कर सकते हैं। यहाँ पे हम रजिस्टर करते हैं, तो जैसे ही रजिस्टर करते हैं सक्सेस हो गया। यहाँ पे आप अब दूसरा जो इंटरफेस आएगा उसमें देखो यहाँ पे मर्चेंट का डिस्काउंट यहाँ पे डालना है, तो मिनिमम 10% है, मैक्सिमम आप 49% तक डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 10% डाल दिया है। कंफर्म मोबाइल नंबर यहाँ पे आ गया। अब किसके द्वारा रेफरल किया गया है, यानी कि जिसके नीचे आपको रेफरल करवाना है वो डालना है। यानी ये मेरा आईडी है घनश्याम 531, उसके नीचे मैंने ये रेफर करवाया है तो मैं वो कोड डाल दिया। आपको अगर आपने उनको मर्चेंट बनवाना है तो आपका रेफरल यूज़र आईडी जो Nexmoney में है उससे करना है। शॉप कंपनी नेम, तो अगेन यहाँ पे मैं डाल दूंगा गुरु कृपा फर्नीचर। और जीएसटी नंबर यहाँ पे नहीं है तो वो ऑप्शनल होता है। उसके बाद यहाँ पे हमें कंफर्म कर देना है। तो यहाँ पे एक ओटीपी जाएगा, जैसे आप ओटीपी एंटर करते हो, ये मैंने ओटीपी डाल के यहाँ पे रजिस्टर कर दिया, तो ये रजिस्टर हो गया। यहाँ पे बोल रहे हैं जनरेट क्यूआर कोड करना है, यस हमें क्यूआर कोड जनरेट करना है, तो यहाँ पे क्यूआर कोड जनरेट होगा। ये क्यूआर कोड का हम स्क्रीनशॉट ले लेंगे ताकि ये क्यूआर कोड का हम कॉपी निकलवा के उसका हम दुकान पे लगा सके। और यहाँ पे सेव क्यूआर कोड से सेव भी कर लिया, अब हो गया। अब वो यूज़र नेम और पासवर्ड से मैं अगर यहाँ पे डालूंगा तो अभी नहीं होगा, हमें वेट करना है 4 से 5 घंटा या फिर दूसरे दिन तक। तो ये अब कंपनी यहाँ से वेरीफाई करेगी, जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद हम लॉगिन आईडी पासवर्ड से लॉगिन करेंगे, तब जाके वो ओपन होगा और उसके बाद हमें केवाईसी करना है और वो मर्चेंट में लिस्टेड दिखाएगा। तो आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ कल, जैसे ये वेरीफाई हो जाता है आज या कल तक, तो मैं आपको तुरंत आगे का प्रोसेस भी दिखाऊंगा।
राइट दोस्तों, तो आगे का जो प्रोसेस है आज आपके बीच हम शेयर करने वाले हैं। अगर अभी तक आपने ये YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे रेड कलर का जो बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और बाजू का बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि रेगुलर आपको ऐसी अपडेट मिलती रहे। तो हम आज जानने वाले हैं कि कैसे केवाईसी करना, आपका रजिस्टर हो गया, उसके बाद कंपनी ने वेरीफाई कर दिया होगा चार से पाँच घंटे या दूसरे दिन तक। तो आज दूसरा दिन है, हम यहाँ पे अब कल साइन अप का प्रोसेस देखा था, आगे अब तक आपने देखा कैसे साइन अप करना है। साइन अप के बाद आपका लॉगिन नहीं होगा तुरंत के तुरंत, जब तक कंपनी कंपनी के हैंड से वेरीफाई नहीं करेगी। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, लॉगिन में जाना है। पहले साइन अप कर दिया, अब वो लॉगिन आईडी पासवर्ड से हमें याद रखना है, चार से पाँच घंटे या दूसरे दिन के बाद ही होगा, तो तुरंत करोगे तो नहीं होगा, आपको इनवैलिड दिखाएगा। तो यहाँ पे अब मैं डाल देता हूँ, ये मैं कुछ आपको स्किप कर देने वाला हूँ, ब्लर कर दूंगा ये। पर जैसे ही हम यहाँ पे ओटीपी डालते हैं, सबमिट करेंगे, हमारा लॉगिन हो जाएगा। ये जैसे ही हमारा यहाँ पे लॉगिन हुआ, ऐसे कुछ इंटरफेसेस आएंगे। यहाँ पे जैसे ही आप योर ऑफर या कि कई भी जगह पे आप यहाँ पे क्लिक करते हो, आपको यहाँ पे बोला जाता है you are not uploaded your KYC details, please upload KYC details. तो यहाँ पर मैं क्लिक करके ये सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स, यहाँ पे पैन कार्ड में पैन कार्ड डालना है, उसके बाद जीएसटी नंबर और आधार कार्ड, वहाँ पे आधार कार्ड आपको डाल देना है, या फिर जिसके पास आधार कार्ड नहीं है ऑप्शनल में वोटर आईडी कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस भी चलता है, जैसे हमारा Nexmoney एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे आधार कार्ड, पैन कार्ड का फोटो भी अपलोड करना है और जैसे ही करके अपलोड केवाईसी पे क्लिक कर पर मैंने अपनी सारी डिटेल्स केवाईसी की सबमिट कर दी है। मैं अगेन इसको ब्लर कर रहा हूँ, आपको सिर्फ सैंपल के लिए दिखाया हुआ है। यहाँ पे अपलोड केवाईसी मैं कर दूंगा। अपलोड करने के बाद यहाँ पे बोलेंगे कि आपका सक्सेसफुली केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए आपने अपलोड कर दिया है, आपको सारे प्रीमियम बेनिफिट जो भी है मर्चेंट के वो मिलेंगे। तो उसका टाइम लगेगा, अभी नहीं ओपन होगा क्योंकि हमने जस्ट ही सबमिट किया है, तो इसका भी प्रोसेस रहता है। तो ये चार से पाँच घंटे या कल तक वापस अगेन प्रोसेस इसकी सिमिलर है, तो ये कल तक हमारा यहाँ पे हो जाने वाला है। मैं आपको जस्ट डेमो के लिए दिखा दूँ कि कैसे इसका लिस्टेड किया जाता है। अब Nexmoney एप्लीकेशन में हम मर्चेंट में चले जाते हैं। यहाँ पे जो एरिया कोड वाइज था, एरिया कोड के हिसाब से हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं या सिटी के हिसाब से भी कर सकते हैं। फर्नीचर शॉप में चले गए तो यहाँ पे आपको दिख रहा है गुरु कृपा फर्नीचर। अभी इसमें कुछ डिटेल्स नहीं डाला है, प्रोडक्ट का प्राइस या फोटोज, तो इसलिए नहीं दिख रहा है। कॉलिंग नंबर पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कॉल कर सकते हैं, नाम दिख रहा है, लोकेशन दिख रहा है, एड्रेस दिख रहा है। यहाँ पे हम पे भी कर सकते हैं क्यूआर कोड के ज़रिए। तो ये बेहतरीन एक ऑप्शन है, अवसर है आपके पास उन लोगों के बिजनेस पार्टनर बनने का जिनको NetworkMarketing में इंटरेस्ट नहीं है।
बट अपना ट्रेडिशनल बिजनेस करना है, अपने ट्रेडिशनल बिजनेस में उनको आगे बढ़ना है, उनका भी यहाँ पे एक परसेंट भागीदार आप बन सकते हैं। तो दोस्तों फटाफट मर्चेंट जितने हो सके अपने फ्रेंड ग्रुप में जितने भी लोगों के बिजनेस है ट्रेडिशनल बिजनेस, उनको यहाँ पे फ्री में मर्चेंट बनाइए और उनके बिजनेस के भागीदार बन जाइए। और Nexmoney से जो भी उनको पेमेंट आएगा उसका आपको भी बेनिफिट मिलेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में प्रमोट कीजिए इसको, ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी टीम में कि कैसे साइन अप किया जाए। और बहुत जल्दी मैं एक और वीडियो बनाऊंगा कि क्यों आखिर मर्चेंट यहाँ पे क्यों भागीदार बनेगा, क्यों साइन अप करेगा, उसका प्रॉफिट क्या, उसका बेनिफिट क्या। अगर ये वीडियो आप चाहते हैं नीचे चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में प्लीज़ फटाफट कमेंट कर दीजिए। अगर ज़्यादा कमेंट आया तो मैं डेफिनेटली ये वीडियो बनाऊंगा। और ऊपर आई बटन में आपको कुछ वीडियो मिलेंगे सजेस्टेड, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। और ऐसे ही वीडियो लगातार देखने के लिए आपकी अपनी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते एक और नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी। जय हिंद।